अलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू स्टडी फॉर सेल सर्विस यूटूब प्लैटफॉर्म और जर्चा को आगे बढ़ाते हैं हम लोग कॉंस्टिटूशन में काफी कुछ चीजे देख चुके थे और हम पहुंच चुके थे प्रिंसली स्टेट में है ना तो थोड़ा सा पर सापित थी और एक थे देशी रजवाड़े जिनको कहा जाता है प्रिंसली स्टेट थीक भारत का समिधान बना सब की सहमती सही बना था 552 रियासतों का उलेक मिलता है हमको और इस सब को मर्ज करने की जिम्मेदारी स्वापी गई थी सरदार वल्लब भाई पटेल जी को वल्लब भाई पटेल ने इन सभी देशी रियासतों को इंडियन यूनियन में शामिल होने के फाइदे की बात समझाई और लगभग सभी यूनियन जो प्रिंसली स्टेट्स हैं इनको बात समझ में आ गई अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होता कि माल लिजे की कोई देशी रियासत है जिसका नाम है भोपाल या जूनागड़ तो वो कैसे इंडियन यूनियन के बीच में रहते हुए इंडिपेंडेंट आखिर अपने आपको कब तक रख सकता था डेमोक्राशी तो इस्टैबलिश वहां पर हो ही नहीं पाती तो वहां पर जो जनता रह रही है उनका विकास कैसे होता परजा अतंत्र वहां पर कैसे स्थापित होता तो लोगों को बात समझ में आई ठीक है तो लगबग सभी रियासते मान गई थी इस बात को तीन थोड़ समल गई और जूनागड किसमें सामिल हो गया इंडियन यूनियन में हैतरा बाद में पुलिसिया करवाई करनी पड़ी ऑपरेशन पोलो चराना पड़ा और इसको भी किसमें सामिल कर लिया इंडियन यूनियन में कश्मीर की कहानी थोड़ी सी दूसरी किसम की थी वहां के र union में शामिल किया गया परंतु special status के साथ 370 वाला जो article है इससे आप भली भाती परचित हैं तो कश्मीर की कहानी थोड़ी सी यहाँ पर कैसी है समझने जैसी है जिसके लिए हमको अलग से कश्मीर का इतिहास से हम सुरुवात करेंगे उसकी और कैसे सन 2019 तक कश्मीर की समयधाने की सती बनी रही और कैसे 31 अक्टूबर 2019 को कश्मीर का special status का दरजा समाप्त किया गया और कश्मीर जैसे बड़े राज्जी को दो केंद्र सासित प्रदेशों या था जम्मू कश्मीर तथा लद्दाख में क्या कर दिया गया बाट दिया गया ठीक तो इस पे हम विशेश चर्चा भी नहीं कर रहे हैं हमारा काम है अभी क्या समझना कि जब भारत आजाद हो गया था तो यह जितनी देशी रियासते थी उनको किस तरीके से मर्ज किया गया इंडियन यूनियन में ये और बाकी जब देख रहे थे यह सारी चीजें हो रही थी तो भारत जैसे देश में जहां अलग अलग बोलियां बोली जाती हैं कई सारे कल्चर्स यहां पर मौजूद हैं उनकी स्पेसिफ पीबल से अलग हो जाएं जिसमें पोटी स्री रामलू नाम के नेता ने बड़ी एहम भूमी का निभाई आये देखते हैं तो पहले स्री मलू को थो हम बाद में समझेंगे 1950 में हम देखते हैं कि जो स्टेट्स थे इंडिया के उसका क्लासिफेकेशन कुछ चार तरीके से कि गया गया है A, B, C, D में एक अंतरगत आते हैं नौ राज जी और ये जो नौ राज थे इनको कहा गया था गवर्णर प्रोविंसेस जिसमें कुछ राजे ही हैं आसाम, बिहार, बेंगॉल, बॉमबे ये सब इसके अंतरगत आते हैं जिनकी कुल सिंग्या कितनी थी? नौ थी B में आते थे नौ स्टेट जो प्रिंस्ट्री स्टेट थे जैसे की हैदराबाद, जमो कश्मीर आप जानते ही हैं C के अंतरगत दस राज्यों का उलेख मिलता है और ये चीफ कमिस्टरी थी बिटिश इंडिया की, इसमें कुछ देशी रियासतों को भी शामिल किया गया था इसमें अजमेर, भोपाल, इस तरह के राज्यों के नाम आप पढ़ेंगे D में इकलोते किसको रखा गया, अंडमा निकोबार को तो इस तरह के से क्लासिफिकेशन हमको मिलता है, फोर फोल्ड क्लासिफिकेशन आप स्टेट्स ये बात है 1950 की, ठीक अच्छा, जो मैं अभी आपको बात बता रहा था कि जब integration हो गया सभी देशी रियासतों का, तो भासाई आधार पर मांग उठी दक्षिन भारत में, demand for the linguistic basis state, भासाई आधार पर तेलगू speaking people wanted separate homeland, that is separate state तो ये क्या मामला है, इसकी चानवीन करने के लिए सरकार ने एक retired chief justice, S.K. धर को, कि अध्यक्स्ता में एक committee मनाई और पता लगाने के लिए कि मामला क्या है, सारी जाच परदाल करके बताईए कि क्या चीज है, commission का गठन किया गया ये बात है, 1949 की है, याद रखेंगे कभी-कभी sequence में लगाने को आ जाता है, निम्लखित आयोगों को प्रम में लगाए, ठीक है, was constituted, it rejected the linguistic basis for the formation of state. इसके धर ने कुछ सुझाओ दिये, सरकार को, कि हाँ प्रसासनी का आधार पर या सुविधाओं के आधार पर क्या कर सकते हैं, राज्य बना सकते हैं, लेकिन भासाई आधार पर राज्य बनाना ठीक नहीं रहेगा, अभी नया नया देश आजाद हुआ है, और इस तरीके स एक और कमिटी बनाई गई दिसंबर उन्ली सो और तालिस में, जे वी पी कमिटी कहते हैं इसको, जवाला नहरू, वल्लबाई पटेल और पट्टावी सितार मया, इसके तीन सदसे थे, इन्हों ने भी लिंग्विस्टिक बेसिस का जो आधार था, उसको नकार दिया, और हम देखते हैं कि इस नकारे जाने की वज़े से एजिटेशन सुरू हो जाते हैं, अर्था विरोत प्रदेशन सुरू हो जाता होगा, तो सरकार ने दवाव में आकर, क्या सकते हैं कि जन्भावना का ख्याल रखते हुए, अक्टूबर उन्नी सो तिरेपन में भारत का पहला ऐ ऐसा राज्य बनाया, जो भासाई आधार पर बनाया गया था, और उसका नाम है आंद्रप्रदेश, यह हैं अमर जीवी पोत्ती स्रीरा मल्लू, जिन्होंने अपना जीवन समर्पित कर दिया, कि तेल्गू स्पीकिंग पीपिल के लिए एक क्या होना चाहिए, सेपरेट होम ने भूखरतार करी थी, फजल अली आयोक का नाम सुनाओगा आपने, इसका गठन किया गया, तू री और्गनाईज दे स्टेट्स, तीन सदस्सी कमिशन था, जिसके अध्यक्ष कौन थे स्वायम, फजल अली, दो और सदस्से हैं, केम पनिकर, और एक हैं, हिर्दयनाथ कु जुरू, कमिटी बनाई गी, सितंबर उननी सो पच्पन में, इन्होंने अपनी रिपोर्ट सरकार को पेश करी, और इन्होंने अपनी रिकमेंडेशन में लिखा, that they accepted language as the basis of the formation of new state, UPSC में question आया था, कि निमने कत्रों पर विचार कीजिए, और फजल अली आयोग के संबंद में, उन्होंने ये बात लिखी थी, कि फजल अली आयोग ने भी भासाई आधार को राज बनाने के लिए, कि मांग को अस्विकार किया था, लेकिन ऐसा नहीं है, स्विकार किया था तो अब जाहिर से बात है कि जब ये रिपोर्ट आ गई, तो उसके बाद क्या होगा, और जितने भी राज्य हैं, भारत के अन्हिस्से हैं, वहाँ पर भी linguistic basis पे क्या होगा, मांग क्या डिमांड उतनी शुरू हो गई होगी, और ऐसा हुआ भी इन्होंने कई सारी रिकमेंडेशन दी थी, तो कुछ रिकमेंडेशन सरकार ने मानी, सरकार ने 14 राज्य और 6 केंसासित प्रदेशों का निर्माड किया, और ये बात है नौंबर 1956 की 1956 में हम देखते हैं कि भारत में 14 राज्यों का कह सकते हैं कि पुनर गठन हुआ है, जो राज्य पहले इसको मुनाटेट प्रविंस कहते थे, अब उसको मुत्तर प्रदेश कहेंगे, समझ रहे बात को, कुछ इस तरीके से, अच्छा, अब हमको ये समझना होगा, कि 1956 से लेक अधिये बाद कि कौन सा राज्य कब बना, किस राज्य से निकालकर नए राज्य बनाया गया, आर्टिकल 3 का प्रियोग हो रहा है यहां पर परल्लेमेंट के दौरा मैंने आपको कल समझाया था, 1960 में जिसको बॉंबे प्रेजिडेंसी कहा जाता था, उसको महारास्ट और ग गुजरात, यह बात होगी 1960 की, इसी तरीके हम देखेंगे आने वाले सालों में, आने वाले वर्चों में कई राज्य बने हैं, और आज हम कह रहे हैं, 2023 में भारत में इस समय कितने राज्य हैं, 28 राज्य हैं और 9 यूनिन टेरिट्रीज हैं, इससे जैसे एक्जाम में कभी क अग्जाम में आ जाते हैं, मैंसा फॉलिंग करने के लिए, ओके, दादर नगर हवेली 1961, गोवा, जो की पूर्तिगालियों के अधीन था, उसको लिबरेट कराये गया, बड़ी भेंकर ललाई होई थी यहाँ पर, यूनिन अफ इंडिय और पूर्तिगालियों के बीच में, नहीं दिया गया था, एक पिच्चर मनी थी बहुत पेरा इमिताब बच्चन की, इसका नाम था पुकार, बड़ी पुरानी पिच्चर, 1982 की पिच्चर है, 1982 की, उसमें इनी सब चीजों के बारे में दिखाए गया है, लिबरेशन ऑग गोवा, ठीक, उससे कुछ सार पहले उ अब तो बात निकल कर आती है ये, लिबरेशन ऑगोवा, और इसको इस्टैब्लिश कर दिया है वहारा सरकार ने, आर्टिकल 2 का अस्तमाल करके, परलेमेंट है, और यही हाल इसका भी हुआ, हाल होने से में बतना भी है कि पुड़ी चेरी को भी किसमें शामिल कर लिया गया इंडियन यूनियन में, एक काम कीज़ेगा आजाओ, मेरे इस लेक्टर को सुनने के बाद मैप उठाइएगा और जरा देखेगा मैप में पुड़ी चेरी कहा है, जैसे मैं कहूं कि गोवा कहां पर है तो आपको दिखाई देगा कि हाँ, कौन सा राज्जी कहां पर है आप पुड़ी चेरी केस में ऐसा नहीं होगा, वही खोजना है आपको पुड़ी चेरी का पुड़ी चेरी कहां पर है, तिक राजधानी क्या है, इसको आप ज़रूर देखेगा, मेरे कहने पर प्लीज, 1963 में नागालेंड बना, नागालेंड की अपनी कहानी है, ठीक, 1966 देखेगे, पंजाब एक बहुत बड़ा राज्जी साब को पताई होगा, पंजाब का मतलब उससे में हुआ करता था, आज का पंजाब, आज का हरियाना, आज का हिमाजर प्रदेश, इतना बड़ा परेजों ने जब गुलाब सिंग को बेश दिया था इसको, उससे पहले ये पंजाब का हिस्सा था, पंजाब वह सबोस्ट भी तो वेरी बिग स्टेट अट टाइम, हरियाना मनाया गया 1966 में, चंडीगड को सात्मी क्या बनाया गया, एक यूनिन टेरिटरी मनाया गया, ओक पंजाब और हरियने की कॉमन कैपिटल भी सर्व करती है चंडीगड, यह आपको पता ही होगा, शाह कमिसन का नाम आता है यहाँ पर, उनके रिकमेंडेशन पर ऐसा किया गया था, 1971 में किमाचर प्रदेश को क्या बना दिया गया, अठारवा राज्य, 1972 में मनिपूर, त्रि प्रदी रहती है यह बात, ठीक, याद रखेंगे, इसी प्रकार नाम आता है सिक्किम का, यह एक्जाम में कॉशन कई बार रिपीट हुआ है, important, कि सिक्किम कि समिधान संसोधन के द्वारा राज्य बना, चछतीश में समिधान संसोधन के द्वारा, यह एक प्रोट्रेक्ट स्टेट था, और पैंटीश में समिधान संसोधन के द्वारा इसके प्रोट्रेक्टिट स्टेट की कंडिशन को समाब्द किया गया, और चछतीश में समिधान संसोधन के द्वारा सिक्किम को राज्य बनाए गया, this is important, इसे प्रकार 1987 में मिजोरम, आन प्रदेश, और्माच ठीक, फिर तो आपको कहानी पता ही है, ठीक ना, ये सब चीज़ें आपके सामाई हुए होंगी, संदो हजार में, 37 गड़, 26 वा, उतरांचल, 27 वा, जारखन, 28 वा राज्य बना, ठीक, ये हो गया, 28 राज्य हो गया, इंडिया के, 2014 में तेलंगाना बनता है, 29 में राज्य के रूप में, यानि कि 2014 तक भारत में कश्मीर सहित कितने राज्य थे, 29 राज्य थे, और साथ क्या थी यूनिन टेरिटरी, 2019 में मौझूदा सरकार ने, जो उस समय भी मौझूदा सरकार यही थी, जो इस समय है, कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को समात किया, आर्टिकल 35 A का स्थमाल करके, स्पेशल ओर्डर्स का स्थमाल करके, प्रेजिडेंट का, और कश्मीर को राज्य के स्थान पर, दो यूनिन में माट दिया गया, काफी टॉक अबाउट कह सकता है कि यह मुद्दा है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, यह बात है, 31 अक्टूबर 2019 की, 31 अक्टूबर का दिन इसलिए चुना गया था, क्योंकि 31 अक्टूबर को वल्ला भाई पर्टेल जी का रमदिन होता है, और वो ल अंतीस राज्य थे, वो घट कर हो जाएंगे अब क्या, 28 और जो यूनिन टेरिटरिस थी साथ, वो बढ़कर हो जाएंगी कितनी, 9, तो इससे में टोटल स्टेट कितने हैं, 28 राज्य हो गए हैं, और 9 क्या हो गई हैं, केंदर सासित प्रदेश, तो इस सारा ब्योरा जो हमन हैं, ठीक है, बहुत ही सस्ते में, और बड़ ही किफाइती, ठीक, तो इस तरीके से आज किस्तिती यह है, कि इस समय 29 राज्य हैं, sorry, 28 राज्य हैं और 9 क्या हैं, केंदर सासित प्रदेश हैं, तो क्या आने वाले सालों में क्या इतनी राज्य रहेंगे, ज़रूरी नहीं है, डिमांड बढ़ सकती है, उत्रप्रदेश को पस्चिम उत्रप्रदेश, मद्दी उत्रप्रदेश, और पुर्वानचल में डिवाइट किया जा सकता है, मांग जारी है, बुन्देलखंड की मांग जारी है, तो परिश्ультितियां आप देख सकते हैं कि कभी एक जैसी नहीं यहां भी हमको यह देखने को मिल रहा है, तो हमारे समिधान नहीं अवसर्ज रखा है कि इस प्रकार की चीजों को accept और reject करने का, ठीक, तो यह हमने discussion किया है कल और आज मिलाके part 1 का, अगरा lecture जो होगा वो होगा हमारा citizenship के बारे में, लेकिन नए साल से हमें एक चीज और पढ़ेंगे, उसके बारे में हम पढ़ेंगे इंडियन जोगरफी के बारे में, ठीक, और फिर एगले Thursday, Friday, Saturday को हमारी पढ़ाई इसी में जाड़ी रहेगी, फड़ा सा flavor मना रहेगा, ओके, तो पढ़ाई करते रहिए, और 2024 में कुछ करके दिखाईए, थैंक्यू, टेक केर करके दिख.